तो हम question में read कर दी हूँ, estimate the quantity of earthwork required for 180 meter length of road in a tabular form by using standard prismoidal formula from the following data, chain age दी हुई है, meter में, RL of ground भी दिया हुआ है, RL of formation दी हुई है, अब यहाँ भी RL of formation जो है, level है, मतलब कि यहाँ भी हमें RL of formation पूरे points के लिए, सब के लिए same रहेगी, ठीक है, फिर उसके बाद आगे, formation width of road is 10 meter, side slope दी हुई है, 2 is to 1, prismoidal formula का use करना है, ठीक है, height of bank और depth of cutting, अब पहले यह निकालेंगे, अब यह कैसे निकालेंगे, formation, RL of formation same है, इस बार हमें कुछ भी, मतलब अलग-अलग नहीं लिखनी है, कि RL of formation हर किसी करें calculate करने की ज़रूरत नहीं है, तो हम direct क्या करते हैं, RL of formation जो है, उसमें से RL of ground minus करते जाते हैं और height लिखते जाते हैं, ठीक है, पहले है 112.6 minus 112, यह आगे 0.6, ठीक है, फिर उसके बाद 112.6 minus 111.8, ठीक है, यह आगे 0.8, 112.6 minus 111.7, यह आगे 0.9, फिर उसके बाद है 112.6 minus, हमारे पास है 3rd वोला point, 111.6, यह आगे 1, ठीक है, यह हो गया, फिर उसके बाद है, यह 112.6 minus 111.7, 1.5, यह किया, 1.1 आगया, फिर उसके बाद है 112.6 minus 111.3, यह आगे 1.3, फिर उसके बाद है 111.4 minus 112.6, उल्टा कर दिया है, तो नेगिटिव साइन को मैं कंसिडर नहीं करूंगी, minus 1.2 आया, तो मैं इसको 1.2 लिख देती हूं, ठीक है, क्योंकि मैंने उल्टी कैल्कुलेशन कर दी थी, अब यह हो गया, अब हमें क्या करना है, d1 plus d2 upon 2, मतलब इनके mean निकाल लिए, पहले वाले point के लिए कोई mean नहीं होगा, second वाले point के लिए हो जाएगा, 0.8 plus 0.6 divided by 2, यानिकि 0.7, ठीक है, 0.8 plus 0.9 divided by 2, यानिकि 0.85, 1 plus 0.9, यानिकि 1.9 divided by 2, ये आजाएगा 0.95, 2.1 लिख देते हैं, डारेक्ट, 2.1 divided by 2, ये आजाएगा 1.05, ये आजाएगा 2.4 divided by 2, ये आजाएगा 1.2, और ये आजाएगा 2.5, 2.5 divided by 2, 1.25, ये आजाएगा हमारे पास mean, अब हम क्या करेंगे, sectional या फिर central area निकालेंगे, central area जो होगा, जैसे suppose ये इस तरीके से करते हैं, तो इसमें जो central area हम वो निकालेंगे अब, ठीक है, ये हो गया, अब central area के लिए हम B से multiply कर देंगे mean को, ठीक है, B हमारे पास है 10 meter, तो मतलब इसको हम 10 से multiply करते जाएंगे, ये 7 हो गया, ये 8.5 हो गया, ये 9.5 हो गया, ये आगे 10.5, 12, 12.5, ठीक है, ये हो गया, अब हम क्या करेंगे, D1 का square निकालेंगे, मतलब D1 जो है, हमारे पास ये D1 है, ये भी D1 है, मतलब first वाले में ये D1 हो जाएगा, अगर हम D2 क की बात करेंगे, तो D2 ये हो जाएगे, मतलब ये चीज़ यहाँ से, ये line पूरी ही empty कर देते हैं, ठीक है, ये हो गया, अब D1 की अगर हम बात करें, तो जब हमने mean निकाला था, इन दोनों में, तो D1 ये था और D2 ये था, तो मतलब कि D1 का हम square निकालेंगे, 0.6 का square होता ह है, 0.36, फिर उसके बाद अब second वाले case में ये D1 हो गया था, तो इस तरीके से हम सब के D1s निकाल देते हैं, D1 हमारा 8 का, 0.8 का square हो गया, 0.64, फिर उसके बाद आ गया, 0.81, ठीक है, फिर 1 का square तो हमें पता ही 1 होता है, फिर उसके बाद 1.1 का square हो गया, हमारे पास 1.21, 11 का square, यह आ गया, 13 का square आ जाएगा, यहाँ पर, 1.69, 169 होता है, 13 का, 1.3 का square आ गया, 1.69, अब हम D2 करेंगे, अगर हम इस में देखें, जब हमने पहला mean लिया था, तो D1 ये था, D2 ये था, मतलब हम 0.8 का square निकालेंगे, 0.8 का square मैंने पहले से निकाला हुआ है, इसी को मैं सी इदे लिखती जाती हूँ, 0.64, यह आ जाएगा, 0.81, फिर 1, फिर 1.21, फिर उसके बाद 1.69, अब लास्ट वाले के लिए हमारे पास था, D2 जो है, वो ये है, 1.2, ठेक है, 1.2 का square हो गया, 1.44, 12 का square जो होता है, 144 होता है, अब D1 और D2 को multiply करना, D1 ये, D2 ये, इनको multiply करें फर्स्ट केस में, 0.6 multiplied by 0.8, ये आ जाएगा, हमारे पास 0.48, ठीक है, सेकिन केस में इन दोनों को multiply करेंगे, ऐसी करके अब multiply करते जाएंगे, तो सेकिन आ गया, 0.72, 0.90, फिर उसके बाद 1.10, फिर उसके, अब ये आ जाएगा, 1.1 multiplied by 1.3, ठीक है, ये आ गया, 1.43, फिर आ गया, 1.3 multiplied by 1.2, ये आ गया, 1.56, अब ये फॉर्मिला है, इसके according हमें ये चलते जाना है, और मैं फर्स्ट वाला आपको करके दिखा देती हूं, फर्स्ट आ जाएगा, डी वन का square, यानि कि, ये आ गया, 0.36, प्लस 0.64, प्लस 0.48, ये आ गया, मतलब इन तीनों का square, divided by 3, ये आ जाएगा, 0.493, ठीक है, ये आ जाएगा, अब ये तो मैंने निकाल दिया, अब बाकी सब आप calculate कर ले ना, मैं डारेक्ट लिखती जाती हूं, ये आ जाएगा, 0.43, 493, 0.723, इन तीनों का sum करके आएगा, हमारे पास, 0.903, इन तीनों का sum करके आएगा, हमारे पास, ये आ गया, 0.903, और ये आ गया, 1.103, फिर आ गया, 1.443, 1.563, इसके बाद है, sectional area of sides, sq, मतलब कि ये portion को मैंने q let किया हुआ है, तो मैं इसको बोल दूँगे, sq, मतलब इस portion को, अगर हम s से multiply करते हैं, तो हमारे आ जाएगा, sectional area, sides का, तो s हमारे पास है, 2, तो हम 2 से, इन सब को multiply करते जाएंगे, 2 into 0.493, ये आ गया, 0.986, 2 into 723, ये आ जाएगा, 1.446, पॉइंट में लगाया नहीं, 0.903 into 2, ये आ गया, 1.806, और इसको भी अगर हम multiply करें, तो ये आ जाएगा, 2.21, फिर उसके बाद आ जाएगा, 2.89, फिर आ गया, 3.13, फिर उसके बाद है, total area, अब ये वाला portion, इस चीज़ को add करेंगे, किस के साथ, इस के साथ, ठीक है, ये हमारा central area था, ये sides का area, तो इन दोनों का sum करेंगे, तो total area आ जाएगा, total area जो है, वो है हमारे पास, 7.99, इसको मैं 9 ले लूँ अगर, 0.99 ले लूँ, ठीक है, तो ये आ जाएगा, 7.99, फिर उसके बाद है, 9.95, 11.13, 12.70, 14.89, 15.63, ठीक है, ये हो गया, फिर उसके बाद distance between stations, अब stations के बीच में, distance हमें दिया हुआ है, कितना यहाँ पर आगर देखें, 0, 30, फिर 60, मतलब 30 का difference है, तो ये आ जाएगा, distance 30, 30, 30, 30, सब में, अब हम इसको total area से multiply कर देंगे, अगर हम total area से multiply करते हैं, तो ये आ जाएगा, 239.7, फिर ये आएगा, 9.95 x 30, ये आ गया, 298.5, 30 x 11.13, 33, 33, 33.9, फिर उसके बाद, 12.7, multiply by 30, 38, 381, और 30 x 14.89, यहाँ पर विजिबल नहीं है, 0.89, ये आ जाएगा, 4, 4, 6.7, ठीक है, पूरा banking में है, कहीं पर भी D में negative sign नहीं है, तो ये पूरा banking में है, इसलिए मैंने पूरा quantity एक साथ ही लिखती है, ये आ गया, 15.63 x 30, ये आ गया, हमारे पास, 468, 468.9, इसका अब हम total निकाल लेते हैं, प्लस 4, 4, 6.7, प्लस 381, प्लस 3, 3, 3.9, प्लस 298.5, प्लस 239.7, ये आ गया, हमारे पास, total 2168.7 cubic meter, ये आ गया, हमारे पास, को एंटिटी,